हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AP GYAN चैनल के न्यूज सेक्शन में। सऊदी अरब ने चीन को मारा ठोकर, सऊदी अरब ने बढ़ाए हाथ भारत की ओर। क्या सऊदी अरब ने भारत के साथ अपनी दोस्ती को और मजबूत करने के लिए चीन में निवेश को ठुकरा दिया है? क्या सऊदी अरब ने चीन के बजाय भारत के साथ बिजनेस करना ज़्यादा पसंद किया है? खबर यह है कि सऊदी अरब की सरकारी तेल कंपनी अरामको ने चीन के साथ 10 अरब डॉलर के यानी लगभग पचहत्तर हजार करोड़ के डील को खत्म करने का फैसला किया है। इस डील के अनुसार सऊदी अरामको चीन के साथ मिलकर के एक रिफाइनिंग और एक पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनाने वाला था, लेकिन अब सऊदी अरब ने इस डील को खत्म करने का फैसला किया है, जिसे चीन के लिए एक बहुत बड़ा जबरदस्त झटका माना जा रहा है। भारत के लिए अच्छी खबर यह है कि जब इसी सऊदी अरामको कंपनी से पूछा गया भारत में निवेश के बारे में, तो कंपनी ने स्पष्ट रूप से बताते हुए कहा कि भारत के साथ हुए सभी निवेश जारी रहेंगे और सऊदी अरब भारत में निवेश करने के लिए काफ़ी एक्साइटेड, उत्सुक है। सऊदी अरामको ने आगे कहा, भारत के रिलायंस रिफाइनरी में लगभग 15 अरब डॉलर के निवेश के प्रपोजल के साथ-साथ दूसरे क्षेत्र में भी निवेश का प्रस्ताव पर विचार विमर्श जारी है। आपको मालूम हो कि सऊदी अरामको ने यह बयान तब जारी किया है जबकि कोरोना वायरस के चलते सऊदी अरामको का प्रॉफिट में लगभग 50% की कमी देखी गई है और हो सकता है कि इसी लॉस के कारण सऊदी अरब ने चीन में 10 अरब डॉलर के निवेश को खत्म करने का फैसला किया है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ सऊदी अरब ने भारत में अपने निवेश को लेकर के प्रतिबद्ध है और काफ़ी उत्सुक भी है। इससे एक बात पूरी तरह से स्पष्ट हो जाती है कि सऊदी अरब इस समय भारत के साथ बिजनेस करने में काफ़ी उत्सुक है बजाय चाइना के। जहां एक ओर सऊदी अरामको ने चीन के साथ डील को खत्म करने का ऐलान किया है, तो वहीं पर भारत में दूसरे क्षेत्र में भी निवेश करने की इच्छा जाहिर किया है। विशेषज्ञों का मानना है कि कोरोना के चलते भारी नुकसान उठाने के बाद सऊदी अरब चीन और भारत में एक साथ निवेश नहीं कर सकता, तो ऐसे में सऊदी अरब का निवेश के मामले में चीन के बजाय भारत को तरजीह देना भारत और सऊदी अरब के बीच बढ़ते हुए विश्वास को दर्शाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ हमारा हौसला बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।